तो हेलो दोस्तों, क्या हाल है? आज मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आप आपके फ़ोन में जो whatsapp है उसमें आप दो नंबर आप ऐड करके रख सकते हैं। मतलब कि आप एक ही whatsapp में दो नंबर यूज़ कर सकते हैं और उसको स्विच भी कर सकते हैं। मतलब एक नंबर से दूसरे नंबर पे एक ही whatsapp में जा सकते हैं। whatsapp का ये फीचर्स नया आया है। आप पहले क्या करते थे कि अगर आपका मेन whatsapp में एक whatsapp होता था तो आपको डुअल ऐप लेके दूसरा एक बनाना पड़ता था, या फिर आप किसी थर्ड पार्टी whatsapp ऐप से आप दूसरा नंबर चलाते थे। तो इसमें मैं आपको बताऊंगा कि मेन whatsapp ऐप में ही आप दो या फिर उससे ज़्यादा नंबर कैसे चला सकते हैं। तो दोस्तों वीडियो को पूरा देखिए। तो सबसे पहले हम लोग whatsapp खोलते हैं। whatsapp खोलने के बाद आपको whatsapp का ये इंटरफेस मिलेगा। यहाँ पे मेरा एक नंबर में whatsapp खुला हुआ है और मैं मेरा एक दूसरा नंबर से और एक नया whatsapp खोलूँगा, लेकिन यही whatsapp ऐप में। तो उसके लिए हम लोग क्या करेंगे, सबसे पहले हमें सेटिंग्स में जाना पड़ेगा। सेटिंग्स में जाने के लिए यहाँ पे ऊपर थ्री डॉट है, यहाँ पे क्लिक करेंगे। उसके बाद सेटिंग्स में जाएंगे। सेटिंग्स में जाने के बाद यहाँ पे आपको बहुत सारे ऑप्शन मिलेंगे। यहाँ पे आपको अकाउंट्स में जाना है, जहाँ पे हमारा अकाउंट मैनेज होता है। तो अकाउंट्स में जाएंगे, यहाँ पे बहुत सारा ऑप्शन दिखाई देंगे। यहाँ पे आप नीचे एक ऑप्शन आपको मिलेगा Add account, इसमें जाके हमको दूसरा नंबर का पूरा प्रोसेस करना है। तो मैं जा रहा हूँ Add account में। फिर यहाँ पे देखिए मेरा पहला अकाउंट दिखा रहा है और नीचे देख पा रहे हैं Add account का ऑप्शन आ गया है। यहाँ पे हमें क्लिक करना है। तो देखिए यहाँ पे जो अब नया, जब पहली बार whatsapp खोलते हैं आपके मोबाइल में या फिर नया मोबाइल में, तो आपको यही वाला इंटरफेस मिलता है। तो वैसे ही ऐड एन अकाउंट का इंटरफेस आ गया है। यहाँ पे मैं एग्री एंड कंटिन्यू करूँगा और उसके बाद मेरा नंबर यहाँ पे डालूंगा। नंबर डालने के बाद नेक्स्ट करूँगा। फिर this is the correct number, yes यही नंबर है मेरा। फिर उसके बाद वेरीफाई का ऑप्शन आएगा, मैं कंटिन्यू करूँगा। तो ऑटोमेटिकली ये कॉल करके वेरीफाई करेगा। अगर कॉल करके वेरीफाई नहीं हो रहा है तो एसएमएस के द्वारा कोड भेज के भी वेरीफाई होता है। देख पा रहे हैं ये ऑटोमेटिक आ गया है और यहाँ पे नाम और प्रोफाइल पिक्चर डालने का ऑप्शन दिया है। मैं यहाँ पे मेरा नाम डाल रहा हूँ, फिर नेक्स्ट कर रहा हूँ। फ़ोटो मैं बाद में दूंगा।
इसके बाद आप देख सकते हैं create a pass key for secure easy login. ये एक पास की है जो आप सेट कर सकते हैं या फिर स्किप भी कर सकते हैं। इससे क्या होता है कि जब भी आप कोई दूसरे डिवाइस में आपका whatsapp खोलते हैं तो वहाँ पे वेरिफिकेशन के लिए एक पास की आपको चाहिए होता है। वो पास की कंफर्म करता है कि आप ही whatsapp खोल रहे हैं, दूसरा कोई आपका नंबर से whatsapp नहीं खोल रहा है। तो मैं स्किप करता हूँ, आप चाहे तो क्रिएट कर सकते हैं। यहाँ पे नया नंबर आ चुका है तो मैं मेरा ही नंबर पे मैं एक मैसेज कर देता हूँ। ठीक है, आ गया। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि जब मैं whatsapp इसको काट दूंगा पूरा तो whatsapp आप देख सकते हैं। तो मैं इसको खोलूँगा तो मेरा जो नया नंबर है उसमें ये आ रहा है। आप whatsapp चैटिंग स्विच कर सकते हैं। कैसे करेंगे, यहाँ पे फिर से थ्री डॉट में जाएंगे और यहाँ पे देखिए नीचे ही आपको एक ऑप्शन मिलेगा स्विच अकाउंट्स, मतलब आप आपके नंबर और आपका जो ऑल्टरनेट नंबर है, दूसरा कोई नंबर है, उसमें वन क्लिक में चेंज कर सकते हैं। इसमें क्लिक करेंगे तो देखिए यहाँ पे जो मेन मेरा था वो वाला आ गया है। फिर से मैं अगर दूसरे वाला में जाना चाहता हूँ तो फिर से थ्री डॉट में क्लिक करूँगा, उसके बाद स्विच अकाउंट में क्लिक करूँगा तो दूसरा में आ जाएगा। तो दोस्तों ऐसे करके आप आपके मेन whatsapp में दो नंबर ऐड कर सकते हैं और उसको स्विच करके चला सकते हैं। तो दोस्तों वीडियो इतना तक ही था। वीडियो देख के अगर हेल्प हुआ हो तो ज़रूर वीडियो में एक लाइक कर दीजिए। चैनल में नए हो तो मुझे ज़रूर सपोर्ट कीजिए, सिर्फ एक सब्सक्राइब कर दीजिए। वीडियो को देखने के लिए।